Hello everyone, welcome to study CHAKRA. Last video में हम लोग ने पैरेलल एक्सिस थ्योरम देखा था क्या होता है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Perpendicular axis theorem. देखते हैं क्या होता है। देखो, पहली चीज तो ये कि Perpendicular axis theorem जो है वो सिर्फ लैमिनार ऑब्जेक्ट के लिए वैलिड है। Now what is laminar object? Laminar object मतलब ये टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट जो होगा, मतलब जिसकी थिकनेस ना के बराबर होगी। लैमिनार ऑब्जेक्ट में क्या आ सकता है, जैसे कि प्लेट आ सकता है, है ना, इसकी थिकनेस अगर ना के बराबर हो so plate can be considered as two dimensional object, laminar object. उसी तरीके से रिंग आ सकता है टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट में, क्योंकि एक ही प्लेन में इसके सारे के सारे मास है ऐसा मान सकते हैं। इसकी थिकनेस अगर काफी कम हो so it can be considered as laminar object. या फिर एक क्या मान सकते हो आप, इसको मान सकते हो, जो बुक है इस तरह से अगर प्लेन रेक्टेंगुलर शीट है तो प्लेन रेक्टेंगुलर शीट एक ही प्लेन में है, ये भी एक लैमिनार ऑब्जेक्ट होगा। समझ में आ रहा है, टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट। उसी तरह से एक पत्ता होगा, एक पेज है, जितने भी टू डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है they are called laminar object, two dimensional object. इसी के लिए ये थ्योरम वैलिड है, थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट के लिए ये थ्योरम वैलिड नहीं है, या उस पर अप्लाई नहीं हो सकता। देखते हैं क्या होता है। तो मान लो हमारे पास एक लैमिनार ऑब्जेक्ट है इस तरीके से, किसी भी शेप का, इरेगुलर शेप का लैमिनार ऑब्जेक्ट है। लैमिनार है, समझ रहे हो ना, टू डायमेंशन होगा ऐसे, ओके। अब देखो इसी का एग्जांपल लेते हैं प्लेट का। तो ये टू डायमेंशन ऑब्जेक्ट आप मैंने ऐसा रखा हुआ है इसमें, ओके। अब यहाँ पे देखो एक प्लेन या एक एक्सिस आपको ऐसा चूज करना है, कोई भी एक्सिस कहीं से भी पास हो रहा हो वो फर्क नहीं पड़ता है, but it has to be perpendicular to this plane. जिस प्लेन में आपका टू डायमेंशन ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये इस प्लेन में रखा है ना, अगर मैं ऐसा कर दूं तो प्लेन ऐसा हो जाएगा, ठीक है। अभी फिलहाल ऐसे मान के चलते हैं कि ये प्लेन ऐसा रखा है, इस प्लेन में ये बॉडी आपका है, ठीक है। तो बॉडी का जो प्लेन है उसके Perpendicular एक एक्सिस पास करो आप, वो एक्सिस कहीं भी रह सकता है, यहाँ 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 कहीं भी, but should be perpendicular to the plane of this body. तो उस एक्सिस के अलोंग कुछ ना कुछ मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। Let's say that axis is passing through this point, ठीक है, ऐसे। इसके अबाउट जो हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट किया, let's say it is I Z, I Z समझ में आ रहा है, ओके। अब सुनो, अब हमको दो एक्सिस लेना है, ठीक है। वो दो एक्सिस इसी प्लेन में होने चाहिए, बॉडी के प्लेन में होने चाहिए। एक एक्सिस हमने जो लिया है जिसके along moment of inertia calculate किया तो आई जेड आया, वो एक्सिस इस बॉडी के Perpendicular था, ठीक है, सॉरी इस बॉडी के जो प्लेन है उसके Perpendicular था। अब हमको दो एक्सिस ऐसे लेना है जो इस बॉडी के प्लेन में से ही पास होता हो, जैसे मान लो यहां से चाहे यहां से। इसका मतलब क्या है, देखो अगर इसके Perpendicular axis लिया है तो बॉडी मतलब ऐसे घूमेगी, समझ में आ रही बात? और अगर सपोज करो इसके प्लेन में लिया, जैसे कि ये एक्सिस ऐसे पास हो रहा है, तो ऐसे पास और इसी प्लेन में पास हो रहा है, इसका मतलब क्या, बॉडी ऐसे घूमेगी, समझो इस चीज को, है ना। अगर ऐसे पास हो रही है तो यहाँ पास हो रही है तो, तो यहाँ अगर पास हो रही है, एक्सिस ऐसे पास हो रही है, इसी प्लेन में पास हो रही है, तो बॉडी ऐसे घूमेगी, ठीक है। तो अब हमको दो एक्सिस लेना है जो इस प्लेन में ही हो, इसके प्लेन से ही पास हो रहा हो। और दूसरी बात ये, वो दोनों के दोनों एक्सिस क्या होने चाहिए, एक दूसरे के Perpendicular होने चाहिए। मतलब हमको टोटल तीन एक्सिस मिलेंगे जो एक दूसरे के Perpendicular है, एक इस बॉडी के प्लेन के Perpendicular, बाकी दो इस बॉडी के प्लेन में ही है लेकिन आपस में Perpendicular है। तो एक आप सीधे ऐसे पास कर दो और उसके Perpendicular ऐसे पास कर दो। तो यहाँ पे बस इमेजिन मैंने आपको करने बोल दिया, यहाँ पे आप दिखा नहीं सकते टू थ्री डायमेंशन। तो जैसे कि ये एक एक्सिस है आपका, इस एक्सिस के अलोंग जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, बॉडी जैसे मान लो ऐसे घूम रही है, मान लो इस एक्सिस के अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आया वो आया आई वाई, ठीक है। और एक एक्सिस समझ रहे हो ना, इसके Perpendicular बाहर आएगा ऐसे, पर वो मैं बता नहीं सकता तो मैं यहाँ पे लाइन खींच दे रहा हूँ। This is एक और एक्सिस, इसके अलोंग मान लो घूम रही है बॉडी, तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया वो आई एक्स आया। अब करना क्या है, बेसिकली थ्योरम क्या कहती है, Perpendicular axis theorem, कि I Z जो होगा that will be equal to I X plus I Y. समझ में आ रहा है? लेकिन एक्सिस कैसे कैसे रहना चाहिए वो आपको मैंने बता दिया। I Z axis जो है उस प्लेन के Perpendicular है, बॉडी जिस प्लेन में है उसके Perpendicular है, और आई एक्स और आई वाई जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो उन एक्सिस के अलोंग है, वो दोनों एक्सिस बॉडी के प्लेन में ही है पर आपस में Perpendicular है। मतलब ये तीनों एक्सिस आपस में Perpendicular है और इन तीनों का रिलेशन ऐसा होगा, I Z is equal to I X plus I Y. This is your perpendicular axis theorem. इसका प्रूफ बड़ा सिंपल है, देखो I Z क्या होगा बताओ, पहले हम लोग सारे वैल्यूज लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं। What is I Z, integration of, जैसे मान लो यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट माना हमने, उस ऑब्जेक्ट का मास डी एम मान लिया, ठीक है, पॉइंट पी है मान लो, ये पॉइंट पी है, इसका मास डी एम है, इसका डिस्टेंस यहाँ से आर ले लिया, ठीक है, तो ये आर डिस्टेंस है I Z से, तो बताओ I Z will be equal to R square D M, ठीक है। अब इसका Perpendicular axis, ये perpendicular distance from the axis of rotation है, क्योंकि वैसे भी देखो ये जो I Z है आपका, हमेशा जो ये जो डिस्टेंस होता है it is perpendicular distance from the axis of rotation. तो एक्सिस अगर ऐसे पास कर रहा है तो कोई भी अगर पार्टिकल इसका लोगे, उसका डिस्टेंस अगर आप लोगे उस एक्सिस से तो Perpendicular डिस्टेंस ही होगा, क्योंकि इस पूरे बॉडी के प्लेन के ही I Z Perpendicular है। So this is R is perpendicular distance from the I Z. तो उसका फॉर्मूला मोमेंट ऑफ इनर्शिया का ऐसे बन जाएगा अगर इंटीग्रेशन यूज कर रहे हैं तो। आई वाई का फॉर्मूला बताओ क्या होगा, इंटीग्रेशन ऑफ सी।
इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस y से क्या होगा बताओ? सी एक्स वाई और एक्स एक्सिस अगर मान लो ऐसे है, वाई एक्सिस ऐसे है, तो हमको पता है कि अगर मुझे इस पॉइंट से एक्स की ओर जाना है, परपेंडिकुलर जाना है, तो that will be parallel to Y axis. थोड़ा समझो, यहाँ पे कंफ्यूजन होगा क्योंकि ये ठीक से बनाया नहीं है, टू डायमेंशन बना नहीं सकते, टू डायमेंशन में थ्री डायमेंशन और पूरा थ्री डायमेंशन दिखा नहीं सकते। तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर मुझे परपेंडिकुलर ऊपर एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर एक लाइन खींचना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, तो मुझे वाई एक्सिस के पैरेलल बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वाई जो है वो ऐसा नहीं है, ये जो एक्स है यहाँ ये ऐसा नहीं है, बल्कि एक्चुअली ऐसे बाहर निकल रहा है, वो बता नहीं सकते तो यहाँ बना दिया है। तो अब मुझे करना क्या है, मुझे इस पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए, यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचना है। तो यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर खींचूंगा तो ये एक्स वाले के पैरेलल जाना पड़ेगा ऐसे, समझ में आया? This is the distance. आपको अजीब लग रहा होगा लेकिन समझो थोड़ा इस चीज को, ये ऐसे है, ऐसे है। तो पार्टिकल अगर ऐसे होगा, जैसे सपोज करो यहाँ पे ये ऊपर का एक्सिस है और ये अपना ये वाई वाला है और एक और मान लेते हैं ये ऐसे है, समझ में आ रही बात? तो ये डीएम जो पार्टिकल पी है वो इस पॉइंट पे है, तो हमने यहां से सीधे आर खींच दिया, ये वाला आर, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया। अब इस पॉइंट से मैं सीधे ऐसे अंदर घुस रहा हूं, अंदर घुस रहा हूं कहां पे, वाई के पास, समझ में आ रही है? तो ये जो डिस्टेंस होगा ये यहां पे आ गया। अब क्या करना है, एक डिस्टेंस हमको क्या करना है, एक्स के पास भी लाना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो वो वाई के पैरेलल हो जाएगा ऐसे, ठीक है। Now let's say this distance is y, यहां से लेकर यहां तक डिस्टेंस जो है वो y है, और यहां से लेकर यहां तक डिस्टेंस x है, ठीक है। तो ये y है, now this is nothing but a rectangle, तो ये y है तो ये भी y हो जाएगा, और ये x है तो ये भी x हो जाएगा। थोड़ा समझना इस चीज को, ठीक है, समझ में आई बात? तो अब जो आपका केस है वो कुछ ऐसे है, ठीक है, इसको समझो, इस चीज को यहां बना रहा हूं मैं, देखो गड़बड़ नहीं करना है। पार्टिकल यहाँ पे आपका, ठीक है, ये सीधे अंदर से आया मैं तो आर मिल गया मुझे। अब ये पार्टिकल आपका पी पे रखा हुआ है, तो मैं सीधे अंदर घुसा ऐसे, तो ये डिस्टेंस मिल गया एक्स, और यहां से मैं ऐसे आया इस पर, ऐसे आ गया इधर, इधर आ गया, मतलब ये आ गया परपेंडिकुलर, तो ये बन गया। तो आप देखो यहाँ पे एक रेक्टेंगल बन गया, वैसे एक रेक्टेंगल यहाँ बन गया है, और this is also perpendicular to it, अगर ये आप इमेजिन कर पा रहे हो तब आगे का काम आसान हो गया है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं अभी। Now just tell me what is I Y. I Y is the moment of inertia about this axis, ये जो एक्सिस दिख रहा है। तो क्या करना है, पार्टिकल का मास और इसका perpendicular distance from this axis. इस एक्सिस से Perpendicular डिस्टेंस x है, x और y में कंफ्यूज नहीं होना है, y लिख, y है तो x लिख दिया, y है तो y लिख दिया, x है तो x लिख दिया ना। यहां से Perpendicular डिस्टेंस इसका क्या है, x है ना, x is the perpendicular distance from this axis, so it will be x square dm। समझ में आ रहा है? तो ये इस एक्सिस के अलॉन्ग आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल गया। Moment of inertia about x axis क्या आएगा बताओ, इंटीग्रेशन ऑफ, जल्दी बताओ, ये है ना, तो यहां से इसका Perpendicular डिस्टेंस ये है y, y square dm आ जाएगा। Okay, this is equation 1, this is equation 2, this is equation 3। तो ये हमको प्रूव करना I Z is equal to I X plus I Y. अब आगे बढ़ते हैं, देखो ये आर दिख रहा है, ये वाई है यहां से लेकर यहां तक, ये एक्स है यहां से लेकर यहां तक। तो मुझे एक बात बताओ कि हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम यूज कर लें, कहीं भी यूज करो। चलो ये ट्राइंगल ले लो, ट्राइंगल ओ, ये पी और ये एम मान लेते हैं। In triangle O M P, in triangle O M P, since it is a right angle triangle we can use Pythagoras theorem. R 90 degree के सामने वाला साइड है तो इसका मतलब आर यहाँ पे हाइपोटेनस है। So R square will be equal to X square plus Y square, है ना। पूरे इक्वेशन को डीएम से मल्टीप्लाई कर दो। So DM R square into DM, R square into DM plus is equal to X square into DM plus Y square into DM. Hmm, clear है? और फिर उसको इंटीग्रेट कर दो, तो इंटीग्रेट कर दोगे तो क्या आ जाएगा, integration R square D M plus integrate is equal to, पगला गया हूं मैं, इंटीग्रेशन पहले मैं ये लिख दे रहा हूँ Y square D M plus integration of X square D M, बस काम खत्म। Integration of R square D M क्या है, I Z है। Integration of Y square D M क्या है, आई एक्स है। और integration of X square D M I Y हो गया ना। फ्रॉम One two and three आ गया, समझ में आ रहा है? तो प्लेनर बॉडी के लिए ये Perpendicular axis theorem हम लोग यूज कर सकते हैं, और ये हम देखेंगे कि किस तरह से हम अलग-अलग एक्सिस से, जब एक्सिस, अ, से हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करते हैं तो ये थ्योरम काफी हेल्पफुल होता है। ठीक है, थैंक यू।